आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 5th Semester के इंग्लिश के सेकेंड पेपर के most important question and answer के बारे में। जो भी हमारे छात्र बीए के फिफ्थ सेमेस्टर के छात्र हैं और वो इंग्लिश के सेकेंड प्रश्न पत्र की परीक्षा देने जा रहे हैं तो उनके लिए वीडियो हेल्पफुल है, क्योंकि सेकेंड प्रश्न पत्र से जुड़े सारे के सारे क्वेश्चन एंड आंसर इस वीडियो में होने वाले हैं। विथ pdf भी आपको मिलेगी, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। पहले जान लीजिए कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। उस पहले आप मेन फीचर यहाँ पर देख लीजिए कि ये देखिए, ये आपका बीए थर्ड ईयर यानी कि तृतीय वर्ष सेमेस्टर आपका पंचम यानी फिफ्थ सेमेस्टर है, सब्जेक्ट आपका इंग्लिश है, प्रश्न पत्र यानी पेपर का नाम सेकेंड पेपर है, ठीक है, और उसका नाम जो है फिक्शन है, ठीक है। सेकेंड प्रश्न पत्र का पेपर होगा इंग्लिश का और उसका नाम है फिक्शन। फिक्शन का मतलब पहले समझ लीजिए, कितने जितने भी क्वेश्चन होंगे वो फिक्शन से जुड़े हुए होंगे आपके परीक्षा में, ठीक है। तो चलिए पहले फिक्शन के बारे में जानते हैं। फिक्शन का सिंपल सा मतलब यहाँ पर समझ लीजिए, ठीक है। फिक्शन के अंतर्गत आपको, ठीक है, जो प्रश्न पत्र सेकेंड है इसमें कहानियाँ, उपन्यास, कथाएँ आदि जो काल्पनिक घटनाएँ होती हैं, फिर काल्पनिक घटनाओं और व्यक्ति जो होता है उसके जीवन परिचय का वर्णन, ठीक है, यानी कि जीवन का, व्यक्तियों का वर्णन करते हुए कथा साहित्य के बारे में आपको सेकेंड प्रश्न पत्र में पढ़ना पड़ेगा। तो यानी जितने भी क्वेश्चन होंगे आपके सेकेंड पेपर में वो कहानियाँ होंगी उसमें, और कहानियाँ के जो राइटर होंगे जिन्होंने लिखा उनका नाम होगा, उपन्यास होगा, उपन्यास के राइटर होंगे, उस उपन्यास में क्या बताया गया, कुछ कथाएँ होंगी, कुछ काल्पनिक घटनाओं से संबंधित होंगी, किसी व्यक्ति का वर्णन होगा, ये सब आपको फिक्शन का जो फिक्शन जो पेपर है, ठीक है, यही मतलब होता है फिक्शन का, ठीक है, हिंदी में मतलब। तो इसी से संबंधित क्वेश्चन होंगे इस परीक्षा में, ठीक है। यही सब आपके सिलेबस में है और ये आपके लेसन के नाम भी हैं, ठीक है। इसमें से कुछ आपको देखने को मिलेंगे आगे, ठीक है। तो ये वहीं से आएँगे क्वेश्चन। तो चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन एंड आंसर पे। तो पहला प्रश्न है आज के इस वीडियो का कि भैया कि व्हाट इज, ध्यान सुनेंगे, व्हाट इज पिकारेस्क उपन्यास, ठीक है, व्हाट इज पिकारेस्क उपन्यास, what are its main features, मतलब ये कह रहा है कि पिकारेस्क उपन्यास क्या होता है या फिर क्या है और इसकी कुछ जो विशेषताएँ हैं, कुछ फीचर्स हैं उसके बारे में लिखिए, ठीक है। इसकी मुख्य विशेषताएँ क्या हैं उसके बारे में लिखिए और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, इसको तैयार कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो नोट कर लीजिए। क्वेश्चन ये रहा और उसका उत्तर नीचे प्रस्तुत है, आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ठीक है, ध्यान से इसको तैयार कर लीजिएगा आप, ओके, आंसर आपके समस्त है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, आ, what is the campus novel, what are its main features, ठीक है, मतलब ये क्वेश्चन कह रहा है कि कैंपस उपन्यास जो है वो क्या होता है, ठीक है, जो कैंपस उपन्यास है वो क्या होता है और उसके कुछ जो मुख्य फीचर्स हैं, कुछ मुख्य जो विशेषताएं हैं उसके बारे में लिखिए, ठीक है। इस वीडियो में सिर्फ हमको क्वेश्चन का मतलब बता देंगे, बाकी आंसर जो है ना आप अपने अनुसार यहाँ पर एकदम सिंपल भाषा में, एकदम सिंपल वर्ड्स में मैंने प्रस्तुत किया ताकि आप एग्जा-, एग्जाम की तैयारी आसानी से करा सकें। और हमारे पास ज़्यादा समय है नहीं क्योंकि लगातार परीक्षाएं चल रही हैं कि आपको अच्छे से इसको एक्सप्लेन करें, क्योंकि हमने अच्छे से तैयारी की ही नहीं, क्योंकि मेन मेन क्वेश्चन हमने आप लोगों के लिए छांट लिए हैं, ठीक है। बाकी उत्तर को हमने अच्छे से तैयार हम खुद ही नहीं कर पाए तो आपको क्या बताएँ, ठीक है। जो पर्सनली जो रियलिटी हो, लेकिन जो क्वेश्चन है ये सारे आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है, और ये पिछले सालों में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने जो वही क्वेश्चन उठाए जो कि आपके एग्जाम के लिए इस बार इंपॉर्टेंट हो और उसका उत्तर मैंने सर्च किया वो प्रस्तुत कर रहा हूँ, ठीक है। उत्तर बताने में असमर्थ हैं क्योंकि भाई ज़्यादा समय है नहीं हमारे पास, क्योंकि लगातार परीक्षाएं चल रही हैं, तो हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दें, बाकी इनको पढ़ के जाएंगे तो आपको काफ़ी आपके एग्जाम में हेल्प मिलेगी ज़रूर, ठीक है। तो ये वाला भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ओके। अगला क्वेश्चन है कि write a short note on, ध्यान से सुनेंगे, write a short note on, ठीक है, एपिस्टोलरी नोवेल, यानी कि आपको, ठीक है, ऐतिहासिक उपन्यास, इसका मतलब होता है ऐतिहासिक उपन्यास, ठीक है, उसी पे आपको एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। ये भी हेल्पफुल क्वेश्चन टॉप लेवल का है, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, तो इसको जरूर तैयार करके जाएंगे, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया define in short the term, ठीक है, उटोपिया। ये क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान से सुनेंगे आप लोग, ये क्वेश्चन कह रहा है कि आपको डिफाइन मतलब किसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है, वो भी शॉर्ट में। क्या लिखा, इन शॉर्ट डिफाइन करिए, एक्सप्लेन करिए, डिफाइन मतलब कि थोड़ा लिखिए कम शब्दों में, शॉर्ट में, द टर्म, ठीक है, उटोपिया की जो अवधि है उसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण है, लेकिन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, कि व्हाट इज, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, what is dystopia, dystopia discuss in brief, मतलब कि आपको बताना है डिस्टोपिया क्या है, और डिस्कस इन ब्रीफ मतलब कि संक्षेप में चर्चा कीजिए, संक्षेप में बताइए, मतलब छोटे में, ठीक है, कम शब्दों में, उसी के बारे में लिखना। उसके अलावा यहाँ पर और भी मतलब कि आप इसका उत्तर दे सकते हैं, फिर अथवा करके इस तरह का प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है, लेकिन आंसर दोनों का एक ही रहेगा, क्वेश्चन अलग-अलग पूछे जा सकते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन यहीं पर बन रहा है इसी में का कि what do you understand by the term, ठीक है, डिस्टोपिया, तो इसके बारे में आप लोग क्या समझते हैं, इसकी अवधि के बारे में वही आपको लिखना है, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए। अगला प्रश्न भैया प्रस्तुत है कि define the term junk fiction, ठीक है, तो आपको डिफिनेशन लिखनी है, ठीक है, शॉर्ट में यानी कम शब्दों में, ठीक है, जंक फंक्शन के बारे में, ठीक है। जंक फंक्शन का मतलब होता है जो ब-, ठीक है, जंक फिक्शन, ठीक है, यहाँ पर फंक्शन पता नहीं कैसे लिख दिया, यहाँ पर फिक्शन होना चाहिए, एफ आई होना चाहिए, ठीक है, फिक्शन होना चाहिए, ठीक है। तो, अ, जंक फिक्शन का मतलब होता है बेकार कल्पना। आप लोगों को बेकार कल्पना के बारे में कुछ शब्दों में प्रभाव, मतलब कि कुछ शब्दों में लिखना है आप लोगों को, क्या होता है बेकार कल्पना, ठीक है, ओके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्हाट इज आ, ठीक है, regional novel and what are its main features. ये कह रहा है कि आंचलिक उपन्यास क्या है, What is regional novel, या फिर आप लोग कह सकते हैं आंचलिक उपन्यास, या फिर कह सकते हैं आप लोग क्षेत्रीय उपन्यास क्या है। और उसके बाद लिखना है कि what are its main features, इसकी कुछ विशेषताएं हैं वो आपको लिखना है, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, उत्तर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि the regional novel is that which gives the description of a particular region, ठीक है, और district, its culture and people and highlights how the local of particular regional, ठीक है, अ, ठीक है, लोकल ऑफ पार्टिकुलर रीजन, ठीक है, रिजाइन, ठीक है, रीजन का मतलब होता है धर्म, ठीक है, ठीक है, determines the character of a people. तो इसके बारे में आपको लिखना काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आप लोग तैयार कर सकते हैं, आप अपने भाषा में जिस भी प्रकार समझें, लेकिन महत्वपूर्ण है क्वेश्चन कुल मिला के। अगला क्वेश्चन करा कि हाउ डू द, ठीक है, Joads handle the difficulties of journey to, ठीक है, California, exactly what a obstacles must the family face. मतलब होता है कि जो कैलिफोर्निया की जब यात्रा हो रही थी, कोई कर रहा था, ठीक है, इसी में का, तो कैलिफोर्निया यात्रा की जो कठिनाइयाँ हैं, उनकी जो सड़कें हैं वो कैसे संभालती हैं, ठीक है, वास्तव में परिवार को किन परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है जब आप वहाँ की यात्रा करते हैं, वहाँ की सड़-, सड़कें आप कैसे मैनेज कर पाएंगे, क्योंकि भाई दूसरे देश में जाएंगे तो आप, उसी के बारे में क्वेश्चन है और उससे संबंधित ये उत्तर है, ठीक है, महत्वपूर्ण ये भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि क्लोडिया एजा, ठीक है, नरेटर एक्सप्लेन, मतलब कि कथावाचक के रूप में क्लाउडिया आ, समझती है, क्या समझती है उसके बारे में लिखना है, ठीक है। कथावाचक के रूप में क्लाउडिया क्या समझती है वो लिखना है, एक्सप्लेन करना आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि describe a personality and manners of, ठीक है, मिसेज ग्लेग, यानी ये क्वेश्चन कह रहा है कि श्रीमती व्यक्तित्व एवं आचरण का वर्णन करें, ठीक है। ग्लीग जो है, ठीक है, इनके व्यक्तित्व और आचरण का वर्णन करना है, ठीक है, वही यहाँ पर बताया गया है, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि write a note on the title of, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि write a note on the, ठीक है, टाइटल ऑफ, ध्यान से सुनेंगे, write a note on the title of Pride and, ठीक है, प्राइड एंड प्रेजुडिस, ठीक है, प्रेजुडिस एंड प्राइड पे आप लोगों को इसके बारे में मतलब कि अभिमान एवं पूर्वग्रह शीर्षक पर एक टिप्पणी लिखनी है, ठीक है, इन दोनों पर, प्राइड एंड प्रेजुडिस पे, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what are the, sorry, what are some novel features of Bob Jakin, ठीक है, पर्सनालिटी। तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि बॉब जैकिन की जो व्यक्तित्व है, ठीक है, उसकी कुछ महान विशेषताओं के बारे में लिखिए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि how is flood symbolic in the novel the mill on the Floss. ये क्वेश्चन कह रहा है कि बॉब जैकिन के व्यक्तित्व की कुछ उलक, ठीक है, उल्लेखनीय यानी कि जो प्रसिद्ध विशेषताएं हैं उसके बारे में लिखिए, जो उल्लेखित हैं, ठीक है, आपके सिलेबस में BA 5th semester के जो सिलेबस है इंग्लिश सेकेंड पेपर का उसमें। और ये भी काफ़ी काफ़ी बार पूछा जाता है, हमेशा नहीं आता, पढ़ भी सकते, इग्नोर भी कर। अगला प्रश्न है कि कहाँ पर कहा गया कि write note on the following, मतलब कि इन निम्नलिखित में से किसी पे आपको टिप्पणी लिखनी, जैसे कि हुई हुई इज मिस, ठीक है, मिसेज ग्लेग, या फिर personality of mister Tom Tulliver, ठीक है, Bob Jakin as a child. तो इन पे आपको टिप्पणी लिखनी किसी के बारे में आपको तैयार करके, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन जो कि तीनों के टिप्पणी लिखी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में कई बार रिपीटेड है तो ज़रूर पूछा जाएगा। इनमें तीनों आपको तैयार जरूर कर लेना है, एक ना एक फंस जरूर जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन भैया कह रहा है कि how do the Joads handle the, ठीक है, अनक्रेटनिटी, ठीक है, uncertainty of their future in California. कहने का मतलब है काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आप सभी के लिए, आपको तैयार जरूर करके जाना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा भैया कि काफ़ी हेल्पफुल है, ध्यान देंगे आप सभी। इसका मतलब ये होता, पहले समझ लीजिए, इसका मतलब ये होता है कि आप जोर्ड ऑफ कैलिफोर्निया में अपने भविष्य, जो आपका फ्यूचर है, इसकी जो अनिश्चितता है वो आप कैसे संभाल सकते हैं, कैसे संभाल सकते हैं इसके बारे में, ठीक है। उत्तर प्रस्तुत है, ध्यान से तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि describe the importance of plot in the novel, मतलब उपन्यास में कथानक के महत्व जो है उसका वर्णन करना है। ये भी टॉप लेवल का परीक्षा में फंसने की पूरी उम्मीद है, जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि write a note on the place of character in the novel, मतलब कि क्वेश्चन कह रहा है, काफ़ी हेल्पफुल है, ध्यान से सुनेंगे। आपके सिलेबस में नोवेल है यानी कि जो उपन्यास है उसमें एक जो करेक्टर, जो इंसान है उसका क्या स्थान है उसके बारे में आपको लिखना है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, याद कर लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल टॉप लेवल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि write a note on the plot of, ठीक है, प्राइड एंड, ठीक है, प्रेजुडिस, ठीक है, प्रेजुडिस पे आप लोगों को, ठीक है, प्राइड एंड प्रेजुडिस पे आप लोगों को एक शॉर्ट नोट लिखना, कहने का मतलब अभिमान और पूर्वग्रह के कथानक पर एक टिप्पणी आपको लिखनी है, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा कि व्हाट इज़ द फेमस, ठीक है, quote from a tale of two cities, ये भी काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि आ टेल ऑफ टू सिटीज का प्रसिद्ध उद्धरण क्या है, ठीक है। तो ये आपके लेसन में जो आपका बी ए इंग्लिश है, BA 5th Semester का सेकेंड पेपर, उसमें ये सिलेबस है, यानी कि ये लेसन है जिसका नाम है, ठीक है, आ टेल ऑफ टू सिटीज, ठीक है। तो उसी से संबंधित ये क्वेश्चन है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें जो ये, ठीक है, a tale of two cities जो ये मतलब कि आपके सिलेबस में एक प्रकार से कह सकते हैं कि ये उपन्यास है, ठीक है, ये आ टेल ऑफ टू सिटीज एक उपन्यास है, ठीक है, आपके सिलेबस में, और जिसके जो रचनाकार है जिन्होंने ये उपन्यास लिखा है, ठीक है, उनका नाम है चार्ल्स डिकेंस, क्या नाम है? चार्ल्स डिकेंस नाम है, ठीक है। इन्होंने ये उपन्यास लिखा, उससे संबंधित क्वेश्चन है टॉप लेवल का। इसी तरह सेम ऐसे ये भी है, ठीक है, कि what is the last line of A Tale of Two Cities, मतलब कि जो ये उपन्यास है A Tale of Two Cities, जिसका जो लास्ट लाइन है उपन्यास की वो कौन सी है, उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, थोड़ा परिचय देना है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, ये भी उत्तर आपके समस्त प्रस्तुत आप देख ही पा रहे होंगे। अगला क्वेश्चन है कि द फर्स्ट हाफ, ठीक है, the first half the novel the Mill on the Floss is much, ठीक है, concerned by, sorry, concerned with education how, ठीक है, कंसर्न्ड विथ एजुकेशन के साथ कैसे है ये आपको बताना है, ठीक है। ये भी काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम के लिए, तो इसको भी आपको तैयार ही कर लेना है, ठीक है। ये भी आपके सिलेबस, मतलब सिलेबस में एक लेसन है जिसका नाम है the Mill on the Floss, ठीक है। छोटा सा परिचय तैयार कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि what does the river Floss symbol, ठीक है, सिम्बोलाइज, तो आपको ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, हालांकि आपके ही सिलेबस में, लेकिन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं और बाकी आप इग्नोर भी कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि name the golden period of the regional novel and mention some of the, ठीक है, नोवेलिस्ट ऑफ द पीरियड्स, यानी कि कुछ जो हमारे उपन्यासकार हैं उनके बारे में आपको लिखना है यहाँ पर। और ये भी टॉप लेवल क्वेश्चन कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो ध्यान से तैयार कर लेंगे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन भी काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है आपकी परीक्षा के लिए, कभी कदार आता है कि व्हाई डिड मिस्टर, ठीक है, बिंगली लीव्स, ठीक है, Netherfield Park for London without marrying Jane Bennet, ठीक है। तो ये काफ़ी मतलब कि एक, एक आध बार पूछा जाता है, मिस्टर बेनेट से जुड़ा क्वेश्चन एक एक ना पूछा जाएगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ओके। अगला क्वेश्चन भैया प्रस्तुत है कि हु वाज लेडी, ठीक है, कैथरनाइन बी, ठीक है, Burgh and why was she angry with Elizabeth, ठीक है, अब इस वो क्यों एंग्री, मतलब क्यों गुस्सा था, उससे संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। और इसी तरह और भी बहुत सारे क्वेश्चन इसमें कुल मिला के दिए गए सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, तो सारे के सारे तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, और आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी आपके एग्जाम पे। उसमें करीब करीब हमने आपको ठीक है, तीस से नहीं, तीस से चालीस क्वेश्चन करीब इस वीडियो में इंक्लूडेड हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए सारे के सारे महत्वपूर्ण हैं। लेकिन जो जो मैंने आपको बताया वो जरूर तैयार करके जाएंगे। ये वाला बहुत महत्वपूर्ण है कि write a note on the, ठीक है, ट्वेंटी सेंचुरी ड्रामा, यानी कि जो बीसवीं सदी का ड्रामा था उसके बारे में जरूर तैयार कर लेना, इस पर टिप्पणी आ सकता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। प्रश्न है जो बीसवीं सदी यानी ट्वेंटी सेंचुरी के जो लिटरेचर, जो साहित्यकार हैं, ठीक है, बीसवीं सदी के, उनके बारे में आपको टिप्पणी लिखना है, ये भी हेल्पफुल क्वेश्चन कई बार रिपीटेड है। तो कुछ क्वेश्चन आप इसी तरह तैयार कर लीजिएगा। इस वीडियो में दिए गए सारे के सारे आपके सिलेबस, आपके टॉपिक्स के ही क्वेश्चन है। बाकी आप लोग को जितना हमारा प्रयास हो सका, जितना क्वेश्चन बताएं उसका उत्तर बताएं। फिलहाल उतनी मेरी स्ट्रॉन्ग भी इंग्लिश नहीं है, इसलिए मेरा मुझसे जो हो सका आप लोगों की हेल्प करने की कोशिश की है। बाकी मैं नहीं कर रहा हूँ कि मैं एकदम इंग्लिश का लिटरेचर ही हूँ, ठीक है। तो मुझसे जो हो सका मैं आपको प्रोवाइड किया हूँ, बाकी आपकी इच्छा, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं।
और ये pdf हम आपको Telegram व्हाट्सएप पर प्रोवाइड करा देंगे। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।